मैं जिस कभी को आमंत्रित कर रहा हूँ वो उनका करम नहीं है लेकिन चुकि बाकी मंत्रिकण को मुख्य मंत्री जी को व्यस्तता के बीच हुसता चाना पड़ सकता है तो मैं लोग समवराण नहीं कर पा रहा कि मैं उन्हें नहीं सुनवाओं दोस्तों अगर ठीक से भारतीय लोगतंतर का इतिहास पढ़ा जाए तो पॉलिटिकल पार्टीज में जो लोग विश्वास करते हैं जो पीछे आगे बैटे हैं जो सुबही सुबह फेस्बुक पर ट्वीटर पर एक दूसरे जगड़ा करते हैं इसलिए ध्यान नकना कि ये द कानुन मंतरी के रूप में बाबा साहब को पद्भार दिया गया उन्हें से आगे और जो शायत तालिया कंब जी वो इस पर बजेंगी के अपने से विपरीत विचार वाले आज राश्टरवाद जिनके नाम पर इतना सारा काम करता है उन शामा प्रसाद मुखरजी को भी न कासी सरकार चल ले थी और पक्ष प्रस्तुत करना था भारत का लेकिन कैसे लोग इस संसद्य देखे हैं और कैसा समय आ गया कि उस सारे बहुमत के बावजूद भी कॉंग्रेस सरकार में नरसिंगा राव जी ने भारत का पक्ष रखने के लिए अपनी पार्टी का कोई नेत करते हैं तो यह जिस तरह हम सोचते हैं बवानी प्रसाद मिश्र जो यहीं के कभी हैं मध्यप्रदेश के बवानी दादा ने लिखा कि जिस तरह हम सोचते हैं उस तरह तु लिख और उसके बाद ही हमसे बड़ा तु दिख मैं कैसे कभी को बुला रहा हूं जो पिछले चार पांच-छे वर्षों में शोशल मीडिया का बहुत बड़ा विमर्ष जिसने सैट किया गालियां भी बहुत खाई, तालियां भी बहुत मिली स्वीकार भी मिला, अस्वीकार भी मिला और हमें याद है कि जब सरकार मनमाउन सिंग जी की थी तब भी हम सब लोग कविता पढ़ते थे और इसी तरह कविता पढ़ते थे और यही सब बाते बोलते थे जो बोलनी है, जो बोली चाहसकते थी लेकिन ऐसी स्थित्या नहीं आती थी कि नकार इतनी बुरी हालत में हो जाए लेकिन विपरीत परिस्चतियों में अगर कोई तैर सकता है तो वो मनुष्य तैर सकता है बहाव के साथ तो लाश बहती है मुर्दा लोग बहते हैं और ये मैं दुश्यंत के शहर में कह रहा हूँ जिसने आग लिखी है और उस आग का प्रभाव जेला है मैं चाहता हूँ कि गुलाबी नगरी जैपुर से आए संपत सरल को आवंत्रित करो इसी गुलाबी शोर में आप जोड़दार तानियों के साथ संपत भाई का स्वागत करें आए संपत आज के समारों में विराजित समानिय मुक्यतिति आदर्नी कमलनाज जी आदर्नी इतिग्विजे सिंग जी लक्ष्मी शादो जी और तमाम जो लोग हैं केबिनेट के और विदान सभागे सद्द से और बोपाल के रशिक्स रोताओं का मैं अभिवादन करता हूं हिंदी मंच पर आदर्नी रहात इंदोरी साव्या विराजे हैं तो यह संदेश तो चलाए गया कि आवाज दो हम एक हैं जी सुदेश्य को लेकर के ये कारेक्रम आपने संयोजित किया उनके त्याग और बलिदान को भी प्रणाम करता हूं माखनलाल चत्रवेदी जी इसी प्रदेश के कवी देख है वो तो पूरी देश दूर्दुनिया का होता है कवी करंबीर उनकी कविता की चार पंग्तियां है कि बीच जब मिट्टी में मिल जाए वरक्षत भूगता है हेमित्र कलम से शाही गिरती जाए पत्र पर उठता जाता चित्र तो उस त्याग और बलिदान को जो उनको प्रणाम करता हूं डप्टर कुमार विश्वास रिणी है हिंदी कविसंबेलन उनका के जो उन्होंने विस्तार और गहराई दी है और जब जब भी किसी कविसंबेलन में हम साथ थे और कुछ आवाजें उठी तो वो हमेशा डट करके मेरे साथ खड़े रहे ऐसा में तिया अपनी जिगह होती है मैं उनका भी वाविवादन करता हूं दरसल लोग मुझसे सिकायत करते हैं मुकपंद्री जी कि आप एक तरफा क्यों बोलते हैं बेलेंज किया करो मैंने का भाई जी बेलेंज करने के लिए ही तो एक तरफा बोलते हैं सरकार किसी भी हो स्वस्थ प्रजातंत्र में विपक्ष मजबूत रहना चाहेगी और जब चुना हुआ विपक्ष कमजोर हो तो ये जिम्मेदारी कवियों की शायरों की बुद्धी जीवी और पत्रकारों की हो जाते हैं अम उसी दाइत्यों का निर्वहन कर रहे है गांधी को लेकर के भी कुछ का आ गया ये मेरा नीजी मत है कि नहरू के विग्ञानिक समाजवाद से अच्छा मोडल हिंदुस्तान के लिए कोई दूसरा मुझे आभी दिखाने भी UX और गांधी साध्य है नेहरू के वेग्यानिक समाजवाद के रास्ते चल करके गांधी वाद तक पहुंचने का अब गांधी को लेकर के भी तमाम तरह की बाते हैं लेकिन जीवन में सहज रहना चाहिए आपी के प्रदेश के भाजबा के बड़े नेता ने कह दिया था कि बापू का आज़ादी के आंदोलन में कोई योगदान नहीं रहा हमने उसका बुरा नहीं माना कि यह हो सकता है कुछ के बापू के लिए कह रहे हूँ दरसल चर्खे के साथ फोटू खिचवाने से कोई महात्बा गांदी नहीं हो जाता है कस्तूरबा को भी साथ रखना पड़ता तो तमाम दरे की सिकायते सहज रहा करो और इनकी बातों पे गुशा मत करो यह हसने वाली बाते जब वो कोई मुझे सिकायत करता कि साथ देखो पार्लेमेंट तो पार्लेमेंट लाल किले से भी जूट बोला जा रहा है मैंने का मुस्ताक हमेद युसुफी साथ एक बड़े व्यंकार हुए उन्होंने एक बहुत अच्छी बात कही है कि बोलने वाला और सुनने वाला दोनों ये जानते हों कि ये जूट है तो ये गुना नहीं है संदर्सी भाव में रहना चाहिए विशंगत्यों श्यंग निकलता है अभी कह रहते हैं मत्यप्रदेश शासन में वो दिनेश बावरा बहुत समझ रखता है लेकिन बोला भाज साब ये व्यापम क्या था मैंने का आवेदन एक ने किया परिक्षा में दूसरा बैठा नो इंटर्व्यू तीसरे ने फेश किया नोकरी मिली चोथे को और करता रा पांचवार पैंसन छठे की हुई वेतन उठाया सात्वे ने और अब आपकी तालियां उठेंगी जबकि सात्वें की डेथ तभी हो हो गई ती जब पहले ने अपलाई किया तो वियंग कहां से निकलता है आखवार आप पड़ते हैं खबर का शीर सक देखो आज भारत के प्रधान मंत्री भारत आएंगे मैंने का भया खबर बढ़िये सेलिब्रेट करना चाहिए एक आठनो साल के बच्चे को मैंने दस रुपे दे मैंने का बेटा सामने आइस क्रीम के ठेले वाला है पांच-पांच रुपे की दो कुल्पी ले आना एक तू खाना एक मैं खाता हूँ आद भारत के प्रधान मंत चायवाई बेशते हो क्या देखो दुनिया मोहब्बत से चलती है जंगल में जब आग लगती है तो ने तो वो बर्गत बचते हैं जो हवा को आंधी में बदलते हैं और ने वो बास बचते हैं जो आपसी रगड़ से चिनगारी पैदाने क्या बात है वाह बहुत अच्छे सब चीज़ें आती जाती रहेंगी मीडिया के लोग भी यहां हैं काफी हैं मैं माफी चाहता हूं हालां कि यह काम उनको करना चाहिए यह भी अपने दाइत्व का निरुहन पिछले कुछ समय से तंक से निभा नहीं पा रहे हैं अलां कि गलती उनकी नहीं है जो अपने कैमरे और कलम लेकर के आएं हैं कलम और कैमरा उनको पकड़ा दियार हाथ पीछे बान दिये गए आजादी के बाद जब हम थोड़ा समझदार हुए हैं पहला मोका है जब प्रधानमंत्री कदम ताल करते हैं तो मीडिया उसको मार्चपाश्ट बताता है ये मीडिया का बड़ा भाग दिखता दिये के साथ है लेकिन है हवा के साथ अच्छा है बहुत अच्छा है और इनको जवाब देना पड़ेगा इसी सहर के शायरते ताज बोपाली उनका एक शेर है कि तुम्हारी बज्म के बाहर भी एक दुनिया है मेरे हुजूर बड़ा जुर्म है वेखबरी अखबार अखवाद भी होते हैं कुछ अच्छा काम भी कर रहे हैं आवाजे भी उठा रहे हैं लेकिन तीन चीजों के लिए पड़े जा रहे हैं बिजली कटोती उठाओना और रासी फल रोज ने निकलते हैं एक दिप्ट्वार के दफ्तर से दो लो करने आप भी ग्राक बन जो क्योंकि अखवारों का कोई पाठक तो बनता नहीं क्या बात है वाह एक रुपे में 16 पेज और जो मैंने जवाब दिया एक रुपे में 16 पेज मैंने का वहीया रूपया चाहे एक कीज़ेगा दो लेजा लेजा लेकिन 16 पेज खाली दे जाए कर फिर मैंने रिशर्च की कि इतने अखवार बिखते कैसे तो आचाने के एक दिन एक अखवार के दफ्तर से फोन आया बोलो संपसरल जी आज आपका नाम हमारे अखवार में छपा मैं बड़ा खुस हुआ जी आपका अखवार कहां मिलता है बोले हमारा अखवार को योकरनी माटता है जिस किसी का नाम छप जाता है दिन बर वही खरीद खरीद कर माटता है और टेलिविजन वाले बंदू तो इतना हसा रहे हैं कि आदमी पेट पकड़ ले वो प्राइम टाइम में बहस आती है ने निज चैनलों पर जैसे किसी जमाने में अवद के नवाब मुर्ग लड़ाते थे पर अफौ की कि आने पर अफौक आम मन चार जर्ण गैसि आते हैं एक मुद्धे का समर्थ पूरा वेश्वीक परिद्रश्य आप देखो इस समय है खली यहीं की बात निये वो ट्रम्प हो पुतिन हो आबे हो जिन्पिंग हो वहां वाले हो या यहां वाले हो जनता को लगता है कि राजा का चुनाव प्रजा करती है दरसल दस बारे मल्टी नेशनल कंपणियां मिलकर के जिसमें चावी बर देती है वो किलो लगता है वाले हो जिस दिन उनका काम पूरा हो जाएगा उस दिन नीचे उतारते दो चीजे हैं बाजार और बाजार वाद दो पैदा करना वाँ चाला कर्थ सास्त्रियों ने सारे समीक्रन उलट पुलट कर दिये चुम्बक के गुन बाजार में बर दिया और मनुश्यों को लोहा बना दिया है और टेक्नोलोजी आलांकि डिजिटल इंडिया होने से फाइदा भी हुआ है ऐसा नहीं है आदमी ने कोई भी आजमी देखो कितना व्यापार मुक्त हो गया कोई भी आजमी किसी भी समय किसी भी तरह का बिजनिस करता है कर सकता है अभी तो मैं पिछले दुनों दवा की दुकान पे गया अलांकि तबियत खराब नहीं थी दरसल एक्सपारी डेट के दवाईयों पे डिसकाउं दुकान दार मेरा मित्र था वो भी मजाग पे उतर गया वो लियार आज भी मिमार पड़ गये गया मैंने बात समाली मैंने कहीं ऐसा नहीं है दरसल दो कारणे एक तो आज खरीदने का रिवाज और दूसरा आज के दिन पूरे बाजार में आप ही कियां सबसे कम भीड़ थी वो बोला ठीक करें हो संपजी दूसरों की विक्री देखकर मैं भी छोड़ रहा था एक दिन के लिए दवाई की दुकान के आगे थोड़े बरतन लगा लेते तो दो पैसे हम भी ठीक से कमा लेते हैं वो दस दुकान छोड़ करके एक मेडिकल वाले हैं शिंग साब वो तो उलिटी और उन पर समरतन करना मैंने का शिंग साब के पास पड़ा के बेचने का लासेंस है कि भी बंचर कुमार विश्वास कह रहे हैgg 술bes में पड़ाता था आदर नीय मंति अशेयरनेर भी अधिकल दламप अधी पढ़े लिखियन और मुझे अच्छा नहीं लगता जब विपक्स के लोग एक आजमी को इतना टारगेट करते आपने प्रधानमंत्री जी की डिग्रियों पे सवाल उठाए ये कोई अच्छी बात भी जब सेटेलाइट लोन चोकर के अपनी कक्सा में इस्था पे तो गयार दरते के चकर काट कर रहा पर क्यों डिजाइन पर बैस कर रहा है और वैसे भी डिग्री से अन्वाव बढ़ा होता है मैं ऐसे कई को जानता हूं जिन्होंने एजुकेशन लोन लेकर आयाइटी की थी फिर उस लोन को चुकाने के लिए उनको आईटी आई करनी पूड़ी हालागी बाद में पार्टी के दो बड़े नेताओं ने बाकाएधा प्रेस कॉन्फरेंस करके प्रदान मंतरी जी की डिगरिया दिखाई तब जाकर विपक्षियों का मबंद हुआ कि हमारे प्रदान मंतरी ने ने शिरफ में कर रखा बलकि बीए भी कर रखा और आज ये डॉक्टर कुमार इश्वास होटल में पूछ रहते हैं क्यों भाई जी जब प्रदान मंतरी इतने पढ़े लिखे हैं तो मैट्रिक भी करी रखी होगी यही सब शटायर है अभी महाराष्ट्रा की भी चर्चा आई दरसल वो सेकिंड की सुई जो है घडी की वो मिनिट वाली से आगे निकल रही थी लेकिन उसको पता नहीं था कि सेकिंड वाली पूरा चकर काड़ती है तब मिनिट वाली थोड़ी चिक सकती है और ये पहला मोगा है महराश्ट्रा में जब चोकीदार का पाला थानेदार से पड़ा आएंगी जाएंगी मौबत रहनी चाहिए देश रहना चाहिए पाकिस्तान चाहिए इंग सब विश्यों पे तो कर्नल साब बोलेंगे क्योंकि तो आमने साब ने चेहरे से चेहरा मिला कर करके आँखें से आँखें मिलाकर के लड़े हैं मेरे लिए ये व्यंक के विश्यों पाकिस्तान पर क्या लिखना उसकी जितनी आवादी है उतने तो अपने 24 गंटे फिरी वाइफाई के चकर में फोर्जी टावरों के नीचे बेटे रहते हैं और चाहिना से भी युद्ध कि योगी 62 वाला हिंदुस्तान नहीं है हम जीतेंगे रूस खुशी में फिर चाइनीज पटा के पोड़ेंगे वादावरन में अजीब सा तनाव है विकास का एजेंडा कह करके आये ते कुर्शी मिलते एजेंडे के विकास में लगके और सवाल खड़े करो तो जूता निक जाते हैं अग्त तो आप जानते हो ना जिसके आखे तो होती है लेकिन दृष्टी नहीं होती है वो अंध्भक्ती में इतना डूबा रहता है कि अर पथर को देवता मानता है वो एक भक्त तो माइल स्टोन को देवता समझ करके नारियल चड़ा रहा था तो किसी ने उसको स समझाया अकल से काम ले जोगी नहीं थी बोलो जिसको तुम देवता समझ रहे है वो माइल स्टोन है वो अंध्भक्ती में डूबा था बोलो नहीं यह साक्षा देवता है देखो इसना यहीं से बता दिया है कि दिल्ली 200 किलोमीटर तो हुआ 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 ह यह नोजवान दोस्त बेटें बुजुरू लोग बेटें अपने परिवार के और छोटे बच्चों को समझाओ कि यह सोशल मीडिया पर इस तरह का काव है यह आपका समय श्रम और बुद्धी को नश्ट कर रहा है इससे कुछ हासिल नहीं होने जाने वाला है दुनिया की कितनी भी एडवान्स टेक्नोलोजी हो आप रोटी गूगल से डाउनलोड नहीं कर सकते हैं मुद्धों की बात करो, रोजगार की बात करो, सदभाव की बात करो, महेंगाई और वरष्टचार पर बात करो ये उन मुद्धों से द्यान हटकाने के लिए इस तरह के शोशेवाजी की जाती है अभी जैसे दारा 370 का मसला था मुझसे भी लोगों ने पूछा ये मेरे व्यक्तिकत मत बता रहा हूँ बोले जी 370 पर मैंने का मूल्यांकन समय करता है आज हम इस पर कुछ नहीं कह पाएंगे बेंड तो हमारी शादी में भी बहुत जोरदार बजा था अभी एनार्शी का मसला है मैं समझता हूँ कि अगर वो सरणारती हैं चाए गुस्पेटी हैं धरम के आधार पर किसी के साथ भेदभाव इस देश की हजारों साल की परंपराओं की विरुद्ध है नहीं सिरफ लोगतंत्र और संभिधान के विरुद्ध है हजारों साल की भारती है ताके विरुद्ध हैं इस सारी चीजे जो आया है वो सब का है और ये धर्म के जगडे भी नहीं है इतियास के नाम पे लड़ाते हैं महारणा प्रताब का मुख्य सेनापती हाकिम का पठान था और अक्पर का मुख्य सेनापती राजामान सिंग थे वाह बहुत है वो सब शामराज जिवाद के जगडे थे धर्म भी उसमें एक टेक्टर हो कर रहा है चीजें भी बदलेंगी जैसे आज में जेपूर से आया बारे गंटे लगे डोक्टर कुमार उस्वास को फाइट से आना पड़ा उसमें भी डाई तीन गंटे लगते हैं यह चीजें हल हो जाएंगे जब बुलेट ट्रेन चल जाएगा और हम तो सुनते हैं कि बुलेट ट्रेन के लिए करजा भी 50 साल के लिए मांगा है वो जानते हैं 50 साल बाद ने देने वाले बचेंगे ने लेने वाले बचेंगे और इसी सहर के सरच जोशी जी ने एक बड़ी अच्छी बात कही हम भारतियों को वह व्यक्ति उधार दे जिसका पुनर जनम में वि और अगले ने साप कह दिया है शिंजो आबे को कि वहिया कोई सवारिया नहीं बिठानी है यह चुनावी रेल है इसलिए फटा पर चला बले पट्री वट्री बाद में बिचाते रहे हैं दरसल ये लोग चड़ना हिमाला पर चाते हैं लेकिन मुह हिंदवाशागर की तरफ है 2015 में आये थी शिंजो आबे तो मोदी जी ने बुलेट ट्रेन के समझोते पर हस्ताक्सर किये दिल्ली में और अगले दिन शिंजो आबे को बनारस ले जाकर के तीन घंटे तक गंगा आरती दिखाई और भरपूर समर्थन करना व्यंग तक पहुंच जाओ तो तीन घंटे तक गंगा आरती देखने के बाद शिंजो आबे बोले मोदी जी जब आप लोगों के पास इतनी फुरसत है तो काईगो बुलेट ट्रेंज चला रहे हैं सोशल वीडिया ने भी उधम मचा रखा है ऐसा नहीं लगता कि हम उसका इस्तेमाल कर रहे हैं अब लगता है जैसे वो हमारा इस्तेमाल कर रहा है निदा भाजली साब की दो पंक्तियां हैं उनमें अगर ख्षेप थोड़ा इधर उधर करूं तो कहना चाहता हूं कि दूप में निकलो गटाओं में नहा कर देखो जिंदगी क्या है मोबाइल हटा कर देखो मैं बजाई देना चाहता हूं मत्रदेश सासंको की अउसर के बहाने आपने इतने लोगों को घरों से निकाला वरना तो सब उसी में लगे रहते हैं घरों से निकलिये प्रजातंत्र के जो मुखे उद्देश्य हैं और जो मुल्ले हैं उनको पैचान है अड्डे बाजी जी एक दूसरे से मिलिए क्योंकि आजमी लेंगवेस से सीखता है उससे कहीं ज्यादा बोडी लेंगवेस से से पता नहीं से सोचल मीडिया क्यों कहते हैं हजारों किलोमेटर दूर बैठे आजमी तो हम चैटिंग से जुड़ना चाहते हैं लेकिन बस्ट्रें फ्लाइट मे बेतर दरिया नहीं है जो कुछ नहीं कर सकता है वह भी ट्वीट कर सकता है और एक बार जो ट्वीट करने लगता है फिर वो कुछ नहीं कर सकता है मैं तो सोशल मीडिया का लोहा उस दिन मान गया जब एक सजन ने यूट्यूब पर मेरे कवी सम्मेलन की एक एक क्लिप को साल में सोवी बार सुना और नीचे गाली लिखी लानत संपसरल को नालाइक ने साल बर्चे रचना तो छोड़ो कपड़े तक नहीं गुए टेकनोलोजी से फोर्मेट बदलाया पाखंड वही है आए है वाह पहले देवी देवताओं के सोले पोस्ट कार लिखते थे आज कल देवी देवता का फोटो डाल करके सोले सेर मांगते अपनी समस्या से संबंदित कोई भी देवी देवता गूगल से डाउनलोड करो अपनी मन मनोकामना लिख करके सोशल मीडिया पे छोड़ दो गंटे आद गंटे में तो ऐसा वाइरल होगा कि आपका देवी देवता नई मनोकामना के साथ आप ही के पास आजाए है और एक आ गई है सेल्पी क्या आत्म मुग्दता का दोर ऐसा कैमरे का फ्रेम दिखते आदमी जिरा करके सोशल मीडिया पे अपलोड करती रहती है आपको सच बताओं उन सुंदरियों के चेरे देखकर मेरे मन में वही भाव आते हैं जो कभी दरपण में पदमनी का चेहरा देखकर के अलाव दिन खिल जी के आये हुग और आपकी तालियां उढ़ेंगे कितने धोके का संसार है वोई सुंदरियां मुझे आमने सामने साकसात मिल गई बड़ा दोखा हुआ जिनको पदमनी समझता रहा वो तो खुद अलाव दिन खिल जी निकले और कुछ नहीं करना एक मेल अकाउंट खोलना है जो बेंक अकाउंट खोलने से भी आसान बेंक अकाउंट खोलने के लि लेकिन सोशल मीडिया का फाइदा भी है एक तो आजमी घर बैठे आवारे किरती कर सकता है और सोशल मीडिया का सबसे बड़ा फाइदा यह है जो अपने साथ ले जाना जीवन में बड़ा काम आएगा बेरोजगारी पूरी तरह खत्म हो गई क्योंकि हर हाथ को काम मिल चु लिए दुनिया की कोई भी टेकनोलोजी ऐसी नहीं एडवांज उजाला बनाए जा सकता है दूप नहीं बनाई जाए जा बढ़िया बात है बहुत अच्छी बात है जाला बनाए रचना मैं आज इन कवियों की उपस्तिती में पहली बार सुना रहा हूं तो आप अगर ताल मन की बात इसी सहर के सरच जोशी जी थे वो प्रोज पढ़ते थे अंग्रेजी में हिंदी में जिसको गद्दे कहते हैं उर्दू में नसर कहते हैं बाकि सब आपको कविताई शायरी सुनाएंगे मैं आकेला आदमी गद्दे पढ़ता हूं सरच जी के सहर के लोग किशी प्रकार की होती हैं एक काम की बात और दूसरी मन की बात यदि आप मेरी इस बात से सहमत नहीं है तो फिर आपकी अलग बात है तालियां कमजोर दी है यों तो बात काम की हो या मन की होती दोनों बाती है अब आपकी फिर महबत मांगता हूं यों तो बात काम की हो या मन की होती दोनों बाती है लेकिन दोनों में बेसिक डिफरेंस ये होता है कि काम की बात में मन नहीं होता और मन की बात में काम असल में तो मन की बात की ही इसलिए जाती है ताकि काम की बात नहीं करनी पड़े मन की बात कुछ-कुछ वैसी होती है जैसे सदैव टू विलहर चलाते रहने वाले के कभी कार हाथ लग जाए तो वे खाली सड़क पर भी होरन बजाते वे चलता है मन की बात एक तरफा होती है जैसे देवता वगेरे मूँ डाने पर आकास वानी कर दिया करते है अब फिर आपकी व्यंग पर नजर जाए मन की बात एक प्रकार का मोखिक प्रसाद होती है जिसे पाने के लिए भक्तों को हाथों की बजाए कान पहलाने होते है मन की बात के साथ विशय का लफड़ा नहीं होता यानि मन की बात बिना विशय की होती है क्योंकि वह मन की बात होती है यदि भूले भटके मन की बात विश्यांतर होकर भटक कर किसी विशय पर आ भी जाए तो कोई माई का लाल अंततक नहीं पकड़ सकता कि मन की बात आखिर हो किस विशय पर रही है काम की बात अपने काम से काम रखती है जबकि मन की बात का प्रचार करना पड़ता है कि फला तारीक को इतने बज़कर इतने मिनट पर मन की बात होगी पता लगते ही मन की बात को ही काम की बात मानने वाले उचल पड़ते हैं वाह मज़ा आ गया फला तारीक को इतने बज़कर इतने मिनट पर काम की बात होगी काम की बात सुनी ने जाए तो अच्छी खाशी काम की बात भी मन की बात होगर रह जाती है जबकि मन की बात को सुनने वाले मिल जाए तो बात कोरी मन की बात होने के बावजूद बड़े काम की बात बन जाते है अब धान से सुनना वैसे सुनने वाले नहीं मिलें तो मन की बात दीवारों से भी की जा सकते हैं क्योंकि मन की बात करने वाले ने सुन रखा होता है कि दीवारों के भी कान होते हैं और अब मैं जो व्यंग कह रहा हूँ एक भी हात खामोस न रहे क्योंकि दीवारों भी कान होते हैं बलकि वह तो यह तक मान कर चलता है कि जिनके कान होते हैं वे दीवार ही होते हैं मन की बात अक्सर सुरू यहां से होती है भाई और भेनों बस इतना सुनते ही मन की बात के मुरीद भाई भेन सांस रोग कर मन की बात ऐसे सुनने लगते हैं मानो सुनने के लिए जिन्दगी में अब सिरफ यही काम की बात बचे था काम की बात करने से बचने की एक मात्र तरकीब है कि तुरंत मन की बात सुरू कर दी जाए ये अलग बात है कि लगातार मन की बात करते रहने वाले से फिर लोग उम्मीद भी नी रखते कि वे जिन्दगी में कभी कोई काम की बात भी करेगा मन की बात अक्सर ग्यान शिखाने जैसी होती है समापन के और बढ़ता हूँ मन की बात अक्सर ग्यान शिखाने जैसी होती है जैसे रतन नल पर चल रतन जट पर चल रतन जट पर नल पर चल ऐसी मज़ेदार मन की बात का नतीजा भी मज़ेदार निकलता है सुनने वाले प्रेरित हो खुद को रतन मानकर उठते हैं मटका बार्टी उठाते हैं और ने सिरफ नलकी और चलते हैं बलकि नलकी और जटपड चलते हैं और अब आपकी तालियां उठेंगी मेरा दावा है आप रोक नहीं पाओगे तुरन नल की और चलते हैं बलकि नल की और जट पड चलते हैं वहाँ पहुँचकर माथा पीटते हैं पिहाई नल से तो पानी नहीं हवा निकल रही है अर्थात नल तो कमबक खुद मन की बात कर रहा है स्रोताओं के इस रियक्शन से प्रभावित होकर मन की बात करने वाला तुरंत अपनी अगली मन की बात शुरू कर डालता है रतन घर पर चल रतन जट पर चल मन की बात करने वाला अंजाने में भी काम की बात नहीं करता वह जानता है कि काम की बात करने से सब काम में लग जाएंगे तो फिर मन की बात कौन सुनेगा अब मैं इस लेक का समापन कर रहा हूँ समापन पर तालियां बजा देना वरना इस्ची को फिर सुरू कर सकता क्योंकि मन की बात का कोई वरोजा निया कब सुरू हो जाए बड़ी मौभबत दी अता है अन्त में मैं फिर दोराना चाहूंगा कि कोई कुछ भी बात करे बात कुल दो ही प्रकार की होती है एक काम की बात और दूसरी मन की बात यदि आप मेरी इस बात से सहमत नहीं है तो फिर आपकी अलग बात बहुत अच्छे बार जोड़ा तालिया बजाईएगा संपस सरल के लिए